वेल्कम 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 गाइज और आते ही सर्वर हो गया है डिसकनेक्ट जागट गई मेरी एक मैच खाम अगा क्या डिसकनेट हो गया क्या अब बई तो चालू हो गया यह रोज साड़े चार बजे चालू होता है मास्टर लिक और थैंक्स वार सपोर्ट इस मास्टर लिक बढ़िया बैटल रहते इसमें आर्टूफ बैटल तो इसमें मैंने एक देखा है कि जितनी जल्द आप सामने वाले को को हरा दोगे उतनी ही ज्यादा प्रोबैबिलेटी होगी कि आप जीतूगे इसमें तो मैंने रेस्ट अटेक तो रखे है कुछ पोकिमॉन के लिए जो इंपार्टन पोकिमॉन है उनके लिए लेकिन वक्त पढ़ने पर ही मैं यूज़ करूँगा बहुत इंपार्टन होगा हो ही कि मैं अभी पावर अप कर रहा हूँ मेरे ग्रावडान को और दे रहा हो तो अभी टॉक्सिक अटेक कुछ पोकिमॉन को मैं टॉक्सिक अटेक दे रहा है सब्सक्तव को देने की जरूद नहीं है तो इसके अगेंस मेरा कोई भी पोकमोन पाउरफुल नहीं है यह घोस टाइप है और मेरे अटक फीजिकल टाइप है इसके लिए मुझे अटक नहीं चाहिए था रेस अटक इसलिए मैं कह रहा था कि सभी पोकमोन को अगर रेस देया आपने तो मुश्किल हो सकते हैं क्योंकि थ्री टू-फोर टर्न वह स्प्लिप में रहता है वह इसने मिस कर दिया बाल-बाल बच्छा में भी बस आगला पोकमन ज्याद़ पाउरफुल नहीं है बचा ले ना मेरे जाए मुष्किल है लेकिन बचा लिना आू- सकते हैं करनाSi इसलिए इसमें वर्क नहीं करता क्योंकि बहुत कम वक्त होता है अब देखता हो वेविल क्या करता है तो मैं यूज करूँगा टॉक्सिक क्या इसका आटक इतना पावर्फुल होगा और एक वेजर का मेरा अग्यांस तो मैं चेंज करूँगा पोकेमोन ग्राउंट टाइप पर लूँगा और यह तो फाइल टाइप निकला जगला यह ग्राउंट टाइप है यार ठीक है फायर एंड गोस्ट तो मैं क्या करूँगा ठीक को थोड़ा परप करूँगा तो कि अल्वी जल्दी तो कि इसने को स्टाइप निकला गोस्ट तो मेरी अटक तो गए काम से तो मेरे पास्ट टोनेज है त्राइप करूँगा तो स्टोनेज इसे में इसको डेमेज दे सकता हूं पूर्ड अब देखते हैं और इसमें सबसे बड़े बात यह मास्टर लिगे में हर वक्त आपको अलग पोक्मोन मिलते हैं, बैटल करने के लिए, अलग मेगा लेजेटरिस मिलते हैं, अलग अटैक्स मिलते हैं, जिस से आप नए-एटैक्स भी देख सकते हो, उनको यूज कर स एक नई statr g बना सकते हो और यह बड़ी आय इस हैं इसमें attack change होते हैं पहले मुझे पता नहीं था लेकिन होते ही sądze मैंने attack check आपर सब को अब देखते हैं क्या करता है मैं poison jab root कुरूँद करूँग करियो special atmosphere न फर्ल प्रशल ऑन प्रम सरे हैं कमान poिषट्वPark मैं तो गया एक ही जटकी में गया मैं तो वाव तो यह दिखने में चोड़ा पोकेमोन ही लेकिन हैं बहुत बढ़िया पाउरफुल है तो तो इसमें एक अटेक स्वेगर इससे सामने वाला पोकेमोन कॉंफ्यूज हो जाता है और अटेक नहीं कर पाता है कि मैंने इसको कमफ्यूज कर दिया है अब मैं यूज करूंगा मेरा अटेक यस फेरि टाइप अटेक ड्राइगन टैप के सामने हमेशा वर करता है कमान यह जाधा ही हील रहे है यह फेनanders परसे में सामने और को कमफ्यूज करूंगा स्वेगर से कि कमान ,कमान ,कमान , फासफफफ़ू altre however , इस ने अपना अटेक बढ़ा दिया मैंने कम्फूज कर दिया, पहले ही , तो इस ने अटेक और स्पेशाल अटेक दूनों बढ़ा दिये ,ک puppies अई है ? तो चेंज करना ही बेतर रहे गा, तो तो गॉबahu , वेवेल अब यह जो अब यह अब अब यह अब आटक नहीं कर पाए गाई यह तो मैं करूंगा टॉक्सिक पहले फर्स्ट क्योंकि इसके पास शेयरफोल्ड अटक है जो फिशर की जैसा काम करता है वह इसने तो बहुत डैमेज दिया मुझे ओ बजगया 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 अरे सटक कभी-कभी खाम आता है तो लेकिन इसमें बहुत मुश्किल है यह देखो स्लिप मोर में होने के वज़े से कुछ नहीं कर पाया मैं अब आई का मेरा जाइक्रेट तो साइक्रेट को मैंने वैसे ही अटक देए जो मेरे पास है मेरे जाइक्रेट के पास सिर्फ ड्राइगन टेल मैंने चेंज किया है ओके यह तो गया अब कोंसा पोकेमोन लाएगा तो में का कुरूंगा पहले न अटक और डिफेंस बड़ा देता ओके आंगे ना पोकेमोन डेंजर है इतने बड़े जाइग्रोड को एक जटके में गया और उसकी एच्पी भी कम है मेरे से और उसको पास कोई स्पेशल अटेक कोई अटेक भी नहीं अब क्या तो मैं पहले स्वैक्री यूस करूंगा मेरे पास ऑप्शन ही नहीं है कमान शायद अब अटेक नहीं कर पाएगा तो ट्रेंट पंच वो इसने अटेक कर गी है किसे कमफ्यूजड है फिर भी बड़ी है कमान टोको कमान टोको टोको फिर शेम कि कमान अटेक तो नहीं है मेरे पास कमान ट्रेंट पंच यस जाल्दा कुछ पावर अप हुआ नहीं और यार यह पोकेमोन फिर से मैं तो रिस्ट नहीं लूँगा डायरेक्ली आटकी यूस करूंगा कमान मेरेक्ट इस्ट यस्ट यस्चिट प्लाद दिस्ट से लाप्स वाट अषाव भाव yah श्रभअ फिर समय freedom बालत